नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel RBSEWITHHSM के अंदर। देखिए, आज जो हम पढ़ने जा रहे हैं इसके अंदर ही वो कक्षा टेंथ की प्रश्नावली हमारे पास RBSE बोर्ड में, ठीक है। प्रश्नावली है दो चरों वाले रैखिक समीकरण एवं असमिकाएँ, और प्रश्नावली का जो क्रम दे रखा है बुक के अंदर वो चौथा दे रखा है, यानी प्रश्नावली चार है। उसका नाम क्या है हमारे पास ही दो चरों वाले रैखिक समीकरण एवं असमिकाएँ, ठीक है। और विषय हमारी गणित है। इससे पहले भी हमने प्रश्नावली तीन, जिसका नाम बहुपद, उसके बहुत सारे वीडियो हमने अपलोड ही किए हैं, जिनके अंदर चर, अचर, बीजी व्यंजक, बहुपद, उनकी सारी परिभाषाएं मैंने एक्सप्लेन की है, क्लियर की है। अगर आप लोगों आप लोगों को चर अचर की परिभाषाएं नहीं जानते हो या कोई दिक्कत हो रही हो बीजगणित से संबंधित, तो वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। और बाकी हमारा ये वीडियोस के अंदर भी मैं कई चीज़ें आपकी क्लियर ही करने वाला हूँ। यानी जो प्रश्नावली चार है वो प्रश्नावली चार को बढ़िया तरीके से मैं क्लियर करके वीडियो अपलोड करने वाला हूँ सारे के सारे, आप देखते रहिए, आपको बहुत प्रॉफिट होने वाला है इसके अंदर। हाँ, स्टार्टिंग देखिए हमारी क्या है, लिखा हुआ है दो चर। दो चर कोई से भी हो सकते हैं, एक्स वाई जेड चर, ठीक है, चर वाली संख्या हमारे पास। और इसके ऊपर लिखा है फिर दो चर वाले रैखिक समीकरण। रैखिक समीकरण का मतलब होता है ऐसे समीकरण जिनमें चर की घात एक हो। चर की घात कितनी हो? एक। ऐसे समीकरण जिनमें चर की घात या चर की अधिकतम घात एक होती है वो रैखिक समीकरण ही कहलाते हैं। और असमिकाएँ, असमिकाएँ हमारे पास चार पॉइंट दो में आएगी। चार पॉइंट एक के अंदर तो हमारे पास रैखिक समीकरण दे रखी है, ठीक है, दो चरों वाले रैखिक समीकरण दे रखी है चार पॉइंट एक के अंदर। जो फोर पॉइंट वन है हमारे पास एक्सरसाइज, ठीक है, उसके अंदर केवल हमारे पास ही दो चर वाले रैखिक समीकरण दे रखे हैं। इसके बाद में चार पॉइंट दो है, इसमें हमारे पास असमिकाएँ दे रखी हैं। टेंथ क्लास के अंदर एक नया टॉपिक आ गया हमारे पास, ठीक है। ये असमिकाएँ क्या होती हैं, जब चार पॉइंट दो पढ़ाऊंगा तो उसके अंदर जितनी भी असमिकाएँ हमारे पास उनकी परिभाषाएं क्या होती हैं, जैसे असमिकाएँ क्या होती हैं, किनको कहेंगे, कैसे गणितीय कथन होते हैं, सत्य होते हैं असत्य होते हैं, कहाँ संतुष्ट होंगे कहाँ संतुष्ट नहीं होंगे, इनसे संबंधित जितने भी टॉपिक है वो सारे मैं क्लियर ही कराने वाला हूँ। लेकिन उससे पहले हमारे पास एक नया टॉपिक है, वह है दो चर वाले रैखिक समीकरण। आज हम ये पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है, दो चर वाले रैखिक समीकरण कि वास्तव में दो चर वाले रैखिक समीकरण होते क्या है, उनकी परिभाषा क्या है, उनका व्यापक रूप क्या होता है, और उनसे संबंधित जो सवाल बनकर आए हमारे पास चार पॉइंट एक के अंदर, उनको कैसे सरल किया जाएगा, और जो रैखिक समीकरण युग्म होंगे यानी इकाई, जो रे रैखिक समीकरण होते हैं ना जोड़े, उनको निकाय भी कहा जाता है, ठीक है। तो उनका हल क्या होगा, संगत होगा, संगत होगा, समांतर रेखाओं का युग्म है, प्रतिच्छेदी रेखाओं का युग्म है, संपाती रेखाओं का युग्म है। इनको कैसे पह, इनकी पहचान कैसे होगी, वो पहचानने का तरीका बताऊंगा आज मैं, तो आप वीडियो देखते रहिए बढ़िया तरीके से, ठीक है। हम्म समझना भाई, ठीक है। दो चर वाले यानी एक्स और वाई वाले, दो चर कौन कौन से, एक्स और वाई, और रैखिक समीकरण है तो यहाँ एक्स की घात भी एक होगी और वाई की घात भी एक होगी हमारे पास। तो देख लीजिए आप, जो रैखिक समीकरण युग्म है हमारे पास, समझना रैखिक समीकरण युग्म का व्यापक रूप या मानक रूप क्या होता है। देखो रैखिक पूरा ही लिख लो, ठीक है, पूरा ही लिख लिए। दो चर वाले, दो चरों वाले, दो चरों वाले रैखिक रैखिक युग्म, युग्मी बोल देते हैं इनको और निकाय भी कह देते हैं, एक ही बात है, ठीक है ना। निकाय का मानक रूप भी बोल देते हैं और व्यापक रूप भी बोल देते हैं। मानक रूप इंग्लिश में इसको कहा जाएगा स्टैंडर्ड फॉर्म, ठीक है, ध्यान देना। दो चर वाले यानी एक्स और वाई वाले, और समझना भाई, A X plus B Y plus C बराबर ज़ीरो, ठीक है। इसके अंदर देखो समझना, ये जो रैखिक समीकरण है हमारे पास, ये रैखिक समीकरण का व्यापक रूप है, दो चर वाले रैखिक समीकरण का व्यापक रूप है। इसमें कौन क्या होता है समझना, ये जो ए होता है हमारे पास, ए ये x का गुणांक है, किसका गुणांक है, x का गुणांक, ये x का गुणांक होता है। और ये जो b होता है हमारे पास, ये y का गुणांक होता है, y का गुणांक, ठीक है। और जो c होता है हमारे पास, वो एक्चुअली में अचर पद होता है। क्या होता है, अचर पद, कोई गणितीय संख्या हो सकती है हमारे पास, अचर पद है। और बराबर में ज़ीरो, मतलब ये रैखिक समीकरण है, बराबर में, बराबर का चिन्ह बीच में है ना, ठीक है। इसका मतलब क्या है, ये एक ही रैखिक समीकरण है जिसके अंदर दो चर है हमारे पास, पहला चर हमारे पास x है, दूसरा चर हमारे पास y है, और अचर पद क्या हमारे पास है, c है। अचर पद क्या है, c। इसके बाद में देखिए रैखिक समीकरण युग्म का व्यापक रूप हो गया हमारे पास, ये व्यापक रूप ही कहलाता है, ठीक है, ये वाला।
ठीक है, अब जो युग्म होंगे हमारे पास जोड़े, उन जोड़ों से रैखिक समीकरण युग्मों की पहचान कैसे की जाएगी वो तरीका बताने जा रहा हूँ, समझते रहिए। हाँ, जैसे मान लीजिए आपके पास पहली रैखिक समीकरण है A one X, A one X, ठीक है, दूसरी हमारे पास है बी वन वाई, तीसरी, ठीक है, पहली और पहली में अचर पद हमारे पास है सी वन बराबर क्या है ज़ीरो। फिर दूसरी रैखिक समीकरण A two X plus B two Y plus C two बराबर ज़ीरो, ये दे रखा है हमें। और हमें पता करना है, चार पॉइंट एक में दे रखा है रैखिक समीकरण युग्म दे देगा आपको और पूछेगा कि वास्तव में रैखिक समीकरण युग्म काल संगत होगा असंगत होगा, ये कैसे ज्ञात किया जाएगा वो तरीका बता रहा हूँ मैं आपको, देखते रहिए, ध्यान देना। ज्ञात करने का तरीका, यदि यदि हमारे पास ही x के गुणांकों का अनुपात यानी A one upon A two not equal B one upon B two हो, यानी x के गुणांकों का अनुपात, x का गुणांक ए वन है, यहाँ x का गुणांक ए टू है, x के गुणांकों का अनुपात ही y के गुणांकों के अनुपात के बराबर नहीं हो तो हमारे पास जो रैखिक समीकरण युग्म है वो क्या होगा, प्रतिच्छेदी होगा। रैखिक समीकरण युग्म क्या होगा, रैखिक समीकरण युग्म प्रतिच्छेदी होगा। क्या होगा, प्रतिच्छेदी, यानी प्रतिच्छेदी रेखाओं का युग्म होगा। किसका हो जाएगा, प्रतिच्छेदी रेखाओं का युग्म होगा, ठीक है। और ग्राफ के अंदर देखो प्रतिच्छेदी रेखाएं ग्राफ में ऐसे प्रदर्शित की जाती हैं एक दूसरे को काटते हुए, यहाँ पे काटेंगे एक दूसरे को रेखाएं, और एक बिंदु पर काट रही है देखो यहाँ पर, तो उसका हल भी क्या होगा, एक, एक भी कह सकते हैं, इसको अद्वितीय हल भी कह देते हैं, इसको अद्वितीय, अद्वितीय, अद्वितीय का मतलब होता है जिसके जैसा कोई दूसरा नहीं हो, यानी इकलौता हो, ठीक है। फिर आ जाइए यहाँ पे दूसरी रेखा, ठीक है। यदि हमारे पास A one upon A two equal हो B one upon B two equal हो C one upon C two, यानी x के गुणांकों का अनुपात, y के गुणांकों का अनुपात और अचर पदों का अनुपात, ये सब बराबर है। तो, तो हमारे पास जो रैखिक समीकरण युग्म है, जो रैखिक समीकरण युग्म होगी वो संपाती रेखा होगी। क्या होगी, संपाती रेखा युग्म।
संपाती रेखा युग्म होगा। क्या होगा? संपाती रेखा युग्म। और संपाती रेखाओं को ग्राफ में कैसे प्रदर्शित किया जाता है? एक रेखा के ऊपर दूसरी रेखा, ये जैसे ये पहली रेखा है और इसी के ऊपर दूसरी रेखा है, ठीक है, ऐसे प्रदर्शित किया जाएगा। और इनका जो हल होता है, देखो ये संपाती रेखाएं होती है, ये शुरू से लेकर लास्ट तक, अंत काल तक, वैसे इनका कोई अंत नहीं होता, अनंत होती है, ठीक है। ये ये कभी आपस में अलग नहीं होती, एक दूसरे से मिलती हुई चलती रहती हैं, ठीक है, यानी एक दूसरे के ऊपर रहती है जस्ट। जो बिंदु पहली वाली रेखा के होंगे वही बिंदु दूसरी वाली रेखा के भी होंगे, इसलिए संपाती हमारे पास क्या है, ये संपाती। और जब ये शुरू से लेकर लास्ट तक मिलते मिलते जा रही हैं तो इनके जो हल होते हैं वो अनंत होते हैं। क्या होते हैं? अनंत, ठीक है। तो क्या लिख देंगे? अनंत हल, अनंत हल। और इन दोनों का जो हल है वो मिलाकर संयुक्त रूप से कहा जाएगा संगत हल। क्या कहा, कहा जाएगा? संगत हल कहा जाएगा इनको। इन दोनों रेखाओं के जो हल आएंगे हमारे पास से वो दोनों हल क्या आ जाएंगे? संगत आ जाएंगे। फिर एक तीसरी रेखा युग्म और होता है हमारे पास, देखो क्या है हमारे पास, A one upon A two equal B one upon B two but not equal, both of not equal C one upon C two. यानी एक्स के गुणांकों का अनुपात और वाई के गुणांकों का अनुपात ये तो बराबर बराबर है, लेकिन ये दोनों ही अचर पदों के अनुपात के बराबर नहीं है। तो ये हमारे पास ही समांतर रेखा युग्म होगा। क्या होगा ये? समांतर रेखा युग्म, समांतर रेखा युग्म। जो रेखाओं का युग्म होगा वो क्या हो जाएगा? समांतर रेखा युग्म हो जाएगा। और इस कंडीशन में देखो ग्राफ में अगर आप रेखाएं बनाओगे तो समांतर रेखा ऐसी बनेगी, एक रेखा ऐसी और दूसरी रेखा ऐसी, यानी ये ना तो शुरू में मिलेंगी ना लास्ट में मिलेंगे, ठीक है। और जब मिलेंगी नहीं तो इसका कोई हल भी नहीं होगा। क्या लिखेंगे? कोई हल नहीं, कोई हल नहीं। और जब इनकी संगत और असंगत की बात की जाएगी तो उसका जो हल होगा वो असंगत हल होगा। क्या हो जाएगा? असंगत हल, असंगत हल होगा। ऐसे देखो जो रैखिक समीकरण युग्म होते हैं उनमें रेखाएं हमारे पास ही प्रतिच्छेदी होंगी, संपाती होंगी या समांतर होंगी। प्रतिच्छेदी रेखा युग्म, संपाती रेखा युग्म और समांतर रेखा युग्म, इन तीनों में से रेखाएं कौन सी होंगी उनका पहचान करने का या उनकी पहचान करने का जो तरीका है वो ये है।
यदि रैखिक समीकरण युग्मों में x के गुणांकों का अनुपात और y के गुणांकों का अनुपात बराबर नहीं है, सुन लेना, x के गुणांकों का अनुपात और y के गुणांकों का अनुपात बराबर नहीं है, नॉट इक्वल है, ठीक है, तो प्रतिच्छेदी रेखा युग्म होगा और प्रतिच्छेदी रेखा युग्म का अद्वितीय हल होता है और उसका हल भी क्या होता है, संगत, ठीक है। फिर यदि हमारे पास x के गुणांकों का अनुपात, y के गुणांकों का अनुपात और अचर पदों का अनुपात, यानी ये वाला, ये तीनों ही बराबर है, तो जो रेखा युग्म होगा हमारे पास वो संपाती होगा और संपाती जो रेखाएं होती हैं उनके अनंत हल होते हैं और इनके भी हल क्या होंगे, संगत हल हो जाएंगे। यहाँ लिख देता हूँ, ठीक है, संगत हल होगा इसका भी। फिर यहाँ जाए तीसरी में, यदि x के गुणांकों का अनुपात और y के गुणांकों का अनुपात तो बराबर है, लेकिन ये दोनों ही किसके बराबर नहीं है, अचर पद के अनुपातों के, ठीक है, तो हमारे पास क्या हो जाएगा, जो रेखा युग्म में समांतर रेखा हो जाएगा, ठीक है, और इसका कोई हल नहीं होगा, मिलेंगी नहीं रेखा है तो हल कहाँ से हो जाएगा, ठीक है। और जो हल होगा इसका क्या होगा, असंगत, इसका जो हल होगा वो क्या हो जाएगा हमारे पास ही, असंगत हल ही हो जाएगा, ठीक है। फिर हम क्वेश्चन ले लेते हैं एक बढ़िया सा, इसी के आधार पर। आपको इसका स्क्रीनशॉट ले लेना चाहिए था, ठीक है, आप बैक में पीछे जाकर भी इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और हम लोग ही जो बहुपद वाली जो पिछली प्रश्नावलियाँ हैं, जैसे हमने त्रिकोणमिति पढ़ा दी है, बहुपद पढ़ा दिया है, सांख्यिकी पढ़ा दी है, इनके जितने भी लिंक हैं हमने ऊपर आई बटन में दे रखे हैं। ऊपर आई जैसा बटन दिखा होगा, वहाँ क्लिक करोगे तो उन सारी वीडियो की जो प्लेलिस्ट है आपके पास ही आ जाएगी, देख लीजिएगा आप लोग, ठीक है। आपको कहीं भी इधर उधर घूमने की आवश्यकता नहीं है, आपको सारा कंटेंट और सारी विषय की जो सब्जेक्ट की सार है वो सारी यहाँ पर अवेलेबल कराए जाएंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर एक ले लेते हैं, देखो चार पॉइंट एक का, चार पॉइंट एक का एग्जाम्पल के रूप में ले लेते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एक का फर्स्ट ले लेते हैं, क्या बोल रहा है देखो, देखते हैं बुक्स में क्या सवाल है हमारे पास ही। Two x minus three y हमें दे रखा है, देखो two x minus three y and बराबर आठ, बराबर क्या दे रखा है? आठ। ये तो समीकरण फर्स्ट हो गई, ठीक है। फिर समीकरण सेकंड है चार एक्स माइनस छः वाई, चार एक्स माइनस छः वाई बराबर में आपको दे रखा है नौ, बराबर में क्या दे रखा है? नौ। अब इसकी पहचान करनी है, हमें पहचान करनी है कि जो रैखिक समीकरण युग्म दे रखा है ये जोड़ा क्या है? जोड़ा, ठीक है। एक दो, दो का जोड़ा हो गया ना। ये जोड़ा है ये हमारे पास प्रतिच्छेदी रेखा युग्म है, समांतर रेखा युग्म है या फिर संपाती रेखा युग्म है, तीनों में से कौन सा है, उसकी पहचान कैसे की जाएगी? देखिए ध्यान देना, हम ज्ञात करेंगे A one upon A two यानी एक्स के गुणांकों का अनुपात A one upon A two. A one क्या है? देखो एक्स का गुणांक दो है, यहाँ पर एक्स गुणांक चार है, सरल करेंगे तो कितना आ जाएगा? दो एक कम दो, दो दूना चार, यानी आपके पास एक बटे दो आ जाएगा। फिर ज्ञात करेंगे हम B one upon B two, B one upon B two. B one कितना है? माइनस तीन, और बी टू कितना है? माइनस छः। माइनस से माइनस कैंसिल, तीन एकम तीन, तीन दूना छः, यहाँ भी कितना आ गया? एक बटे दो हो गया, दोनों जो कि बराबर आ गए। तो आपको तीसरा भी ज्ञात करना है, ठीक है। अचर पद यानी C one upon C two यानी आठ बटे में नौ। ये दोनों तो बराबर हैं लेकिन ये दोनों इसके बराबर नहीं है। तो हमारे पास कंडीशन कौन सी लग गई? कंडीशन तीसरी लग गई हमारे पास, कौन सी? हमारे पास देखो ए वन अपॉन लिख लेंगे चूंकि, चूंकि का चिन्ह, सॉरी हाँ चूंकि का चिन्ह, चूंकि A one upon A two equal B one upon B two but both of not equal to C one upon C two, यानी एक्स के गुणांकों का अनुपात और वाई के गुणांकों का अनुपात तो बराबर है लेकिन अचर पदों का अनुपात इन दोनों के बराबर नहीं है, इसीलिए इसलिए यह समांतर रेखा युग्म होगा। क्या होगा ये? समांतर रेखा युग्म होगा। अब समांतर रेखा युग्म होगा तो उसका हल क्या होगा हमारे पास ही बताओ? समांतर रेखाओं का तो कोई हल नहीं होता ना, तो क्या लिखेंगे? कोई हल नहीं, कोई हल नहीं, और ओब्लिक में लगा देंगे असंगत हल। क्या लगा देंगे? असंगत हल। कोई हल ज्ञात नहीं किया जा सकता, तो आंसर क्या आ जाएगा? असंगत हल। यानी इन रैखिक समीकरण युग्मों का जो हल होगा वो क्या होगा? असंगत हल होगा, और यही इसका आंसर भी निकल कर आ जाएगा। चार पॉइंट एक में ऐसे बहुत सारे सवाल दे रखे हैं जो हम मैं अगले वीडियो के अंदर आपको क्लियर करने वाला हूँ, ठीक है। तो आप अगली वीडियो में बने रहिए, ठीक है।
और अभी तक अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि हमारे आने वाली वीडियो का लुत्फ़ आप लोग ही उठा सकें और आप लोग भी एग्ज़ाम में बढ़िया नंबर ही ला सकें। आपने हमारा वीडियो पूरा देखा, इसके लिए थैंक यू वेरी मच।